हेलो बच्चों, आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक जो क्षितिज है नौवीं क्लास की कक्षा नाइन्थ की, उसका प्रथम पाठ जो है दो बैलों की कथा, उसके लेखक प्रेमचंद, उनका जीवन परिचय जो है आज हम प्रेमचंद जी के बारे में जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। प्रेमचंद जीवन परिचय। 31 जुलाई सन 1880 में हिंदी के विख्यात कहानीकार एवं उपन्यासकार प्रेमचंद का जन्म वाराणसी के निकट लम्ही नामक गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम अजायब राय और माता का नाम आनंदी देवी था। प्रेमचंद का असली नाम धनपत राय था। जो प्रेमचंद जी हैं इनका असली नाम धनपत राय, धनपत राय था और इनके पिता का नाम अजायब राय और माता का नाम आनंदी देवी और प्रेमचंद जी का असली नाम धनपत राय था। किंतु इनके चाचा इन्हें नवाब राय कहते थे। बाद में वे प्रेमचंद कहलाने लगे। उनका बचपन अभावों में बीता। अभावों से तात्पर्य है बचपन में उनको वो सब सुख सुविधाएं नहीं मिली जो बच्चों को बचपन में मिलनी चाहिए। दसवीं कक्षा पास करने के बाद उन्होंने अध्यापन का कार्य आरंभ कर दिया। अध्यापन से तात्पर्य है बच्चों को पढ़ाने का काम उन्होंने शुरू कर दिया था। बीए उन्होंने बाद में की और उसके बाद वे शिक्षा विभाग में सब डिप्टी इंस्पेक्टर के रूप में कार्यरत रहे, अर्थात कार्य करने लगे। पर उन्होंने शीघ्र ही नौकरी से त्यागपत्र दे दिया, अर्थात उन्होंने नौकरी छोड़ दी। अब उन्होंने उस समय पे नौकरी इसलिए छोड़ दी थी बच्चों क्योंकि उन्होंने जो असहयोग आंदोलन था उसमें भाग लिया था। जो आपने सुना होगा असहयोग आंदोलन जो महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया था, उसमें उन्होंने पार्टिसिपेट किया था प्रेमचंद जी ने, इसलिए उन्होंने उस नौकरी से त्यागपत्र दे दिया था। साहित्य रचना में सक्रिय रूप से लग गए, अर्थात जब उन्होंने त्यागपत्र दे दिया तो उसके बाद वो साहित्य रचना में सक्रिय रूप से लग गए। छप्पन वर्ष की आयु में 8 अक्टूबर 1936 को उनका निधन हो गया, अर्थात उनकी मृत्यु हो गई। रचनाएं, जो उन्होंने रचनाएं लिखी हैं वो क्या क्या हैं? लगभग 350 कहानियां और 11 उपन्यास लिखे हैं। ये कहानियां मानसरोवर तथा गुप्त धन शीर्षक से क्रमशः 8 और 2 भागों में संकलित हैं। उन्होंने बहुत से उपन्यास भी लिखे। उन्होंने वास्तव में उपन्यास साहित्य को नई दिशा दी थी, इसलिए उन्हें उपन्यास सम्राट भी कहा जाता है। मतलब उपन्यास तो कई लेखकों ने लिखे होंगे, लेकिन इन्हें उपन्यास सम्राट कहा जाता है, अर्थात सबसे बड़ी इनको उपाधि मिली थी उपन्यास लेखक के रूप में। उनके प्रमुख उपन्यास हैं सेवा सदन, निर्मला, रंगभूमि, कर्मभूमि, गबन, प्रेमाश्रम, गोदान। उन्होंने कुछ नाटक और निबंध भी लिखे। उन्होंने कुछ नाटक और निबंध भी लिखे थे। साहित्यिक विशेषताएँ। बचपन में ही प्रेमचंद का ग्रामीण जीवन से गहरा संबंध रहा। उनका व्यक्तिगत जीवन भी आर्थिक अभाव और संघर्ष से भरा था। मध्यम वर्ग के यथार्थ को उन्होंने स्वयं भोगा था। मध्यम वर्ग के यथार्थ को उन्होंने स्वयं भोगा से तात्पर्य है, वो मिडिल क्लास के थे, अर्थात मध्यम वर्ग के परिवार में उन्होंने जन्म लिया और उसी में ही उन्होंने जीवन यापन किया। तो उन्हें पता था कि मध्यम वर्ग में किस तरीके की जो परेशानियाँ आती हैं वो उन सभी परेशानियों से परिचित थे। अतः उनके साहित्य में किसानों की हीन दशा, नारी की व्यथा और वर्ण व्यवस्था से संस्कृत हरिजनों की पीड़ा का प्रभावशाली और मार्मिक मार्मिक चित्रण है। मार्मिक चित्रण से और प्रभावशाली से मतलब है उन्होंने इतना अच्छी तरीके से उसका चित्रण किया है। किसानों की हीन दशा, नारी की व्यवस्था, वर्ण व्यवस्था और हरिजनों की पीड़ा का के इतना प्रभाव उनके साहित्य में है कि जब आप उनको पढ़ेंगे या उनको समझेंगे तो वो बहुत ही मार्मिक अर्थात दिल को छूने वाले, हृदय को छूने वाले हैं, जिसे पढ़ के बिल्कुल ऐसा लगता है कि आप उनको लाइव देख रहे हैं या आप उनको जी रहे हैं, बिल्कुल हृदय को छूने वाले हैं। उनके साहित्य का मूल स्वर ही समाज सुधार है। अर्थात उन्होंने जो उनके उन्होंने साहित्य लिखे हैं उनका मूल स्वर से मतलब है उनका जो जो प्रेमचंद जी का ये कहिए कि वाकई में जो वो चाहते थे कि जो साहित्य वो पढ़ कर के पढ़ें तो समाज सुधार होना चाहिए, अर्थात समाज में रहने वाले लोगों को उनके साहित्यों से कुछ सीख मिलनी चाहिए जिससे कि समाज में परिवर्तन आए। क्योंकि जैसे इन्होंने कहा कि किसानों की हीन दशा, किसानों की बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही गरीब थे किसान और बहुत उनकी दशा खराब थी। नारी की व्यवस्था व्यथा जो थी, मतलब नारियों को बहुत ज़्यादा प्रताड़ित किया जाता था। जो आज सम्मान मिलता है नारियों को, उस समय पे ऐसा नहीं था। और वर्ण व्यवस्था अर्थात जातिवाद वगैरह जो है और हरिजनों का पीड़ा, मतलब इन सब चीज़ों का वो चाहते थे कि समाज में जो है इन चीज़ों को समाज के लोगों को ऊपर उठना चाहिए, इन सब चीज़ों को छोड़ना चाहिए और एक नए समाज की तरफ आगे बढ़ना चाहिए। प्रेमचंद पर सामाजिक आंदोलन का भी प्रभाव पड़ा। गांधी जी के सत्याग्रह और असहयोग आंदोलन तथा आर्य समाज के सुधारों के प्रति सजगता उनकी रचनाओं में स्पष्ट दिखाई देती है। भाषा शैली। मुंशी प्रेमचंद की भाषा उर्दू, हिंदी, संस्कृत और अंग्रेजी मिश्रित सरल और सुबोध भाषा है। अर्थात उन्होंने इन सभी भाषाओं में अपने साहित्यों की रचना की है। यह मुहावरेदार और चटपटी है। इसमें मधुरता और ओज है। पात्रानुसार भाषा प्रयोग के क्षेत्र में मुंशी प्रेमचंद का योग सर्वोपरि है। पात्रानुसार अर्थात जैसे पात्र होते हैं उनके नाटकों में और उनकी रचनाओं में, तो उन पात्रों को किस तरीके के डायलॉग देने चाहिए, किस तरीके की भाषा का प्रयोग करना चाहिए, ये उन्होंने बहुत ही अच्छे से किया है। इस प्रकार की भाषा की शैली चित्रात्मक और विवेचनात्मक है। सहजता और रोचकता से भरपूर मुंशी प्रेमचंद की भाषा शैली अधिक मर्म स्पर्शी और प्रभावशाली है। मर्म स्पर्शी मतलब बहुत ही मार्मिक, हृदय को छूने वाली। साहित्यिक महत्व। मुंशी प्रेमचंद का स्थान न केवल कथा साहित्य में सर्वोपरि है, अपितु वे प्रगतिशील साहित्य के कुशल और शिरोमणि रचनाकार हैं। शिरोमणि से मतलब है बहुत ही उच्च कोटि के। यही कारण है कि सन 1936 ईस्वी में इनकी ही अध्यक्षता में लखनऊ में प्रगतिशील साहित्य संघ की स्थापना हुई थी। मानवतावादी और सच्चा समाज सुधारवादी दृष्टिकोण होने के कारण मुंशी प्रेमचंद न केवल भारत में ही अपितु विश्व के उच्चतम उपन्यासकारों और कहानीकारों में अत्यंत प्रतिष्ठित और सम्मानित हैं। अर्थात बच्चों, मुंशी प्रेमचंद जी जो हैं बहुत ही बड़े उपन्यासकार या लेखक हैं। बहुत ही मतलब इनका जो नाम है, आप ये कह सकते हैं कि अगर आप लेखकों का नाम लें तो मुंशी प्रेमचंद का जो नाम है वो अवश्य ही अवश्य आएगा। जितने भी आप लेखकों के नाम लेंगे उसमें मुंशी प्रेमचंद जो है उपन्यास के सर्वोपरि उच्च कोटि के लेखक माने जाते हैं आज भी। तो बच्चों, ये थे हमारे मुंशी प्रेमचंद जी। जो इससे अगले पार्ट अगली वीडियो में हम देखेंगे कि मुंशी प्रेमचंद्र जी द्वारा रचित जो कथा है दो बैलों की कथा, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो बच्चों, आपको ये वीडियो कैसी लगी आप मुझे ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में, और आशा करती हूँ आपको ये पढ़ के अच्छा लगा होगा। Thank you.